एमेले, एमपी, इनके अंदर ये सारे चीजे आती हैं, अगर वो लोग विकास नहीं करना चाहें, तब विकास अपने आपस नहीं हो पाएगे। सबसे पहले, आपका स्वागत है, ठीक है, तो ये विकास के नाम पर आपके सामने ही है, ये देख लिजिए कि अभी तक हमारे गाओं के, आप थोड़ा सा रोड दिखाएए, अभी तक ये रोड नहीं बना, और दूसरी बात है, जो यहां के सिटिंग, एमेले थे, जो मैंने गुजर गए, वो बिस साल से, यहने चार टर्म से कंटिन्यू एमेले थे, कहीं भी विकास नहीं हुआ है, ये का तेव है, तो इसलिए मेन मुद्दा है, ये विकास और हम लोग इस बार परिवर्तन चाहते हैं, परिवर्तन आप किसको लाना चाहते है तो हम तो सर आर, जेडी का ही समर्थन ये करेंगे, हम एक जो नवजुवक, जो हमारे उपमुक मंतरी हैं, ये जनाब तेजवांसी साहब, हम उनके सपोर्ट है रहें, उनके पहले उनके ये बाबुजी थे, लालु जादो, उनको भी हम लोगों ने भोट मने दिया है, इस जार भी हम लोग उनके उनके को देंगे, उनसे आस है कि आने वाले ये समय में ये गुपाल गंच कंस्ट्वेंसी में आये थे, ये तेजवांसी यादो, तो वो बोल के गए हैं कि इंसा अल्ला हम आपके ये गुपाल गंच जीला में एक मेडिकल कोलेज बनाएंगे, और औ हम लोग सरो समत्ती से हमार हमारे गाओं के जितने भी भोटर हैं हम लोग आर जेडी को देंगे भोट, जब पहले लालू जी की सरकार थी ति उस समय उसमय बताया जाता था कि जंगल राज है, ये तो सर ये मने पाटियों का है, लेकिन जंगल राज को छोड़ दीजी, जब था तब था, अभी जो है न सर, उन्ही के आने से ये बैकोर्ट कलास, सिडील का कलास के जितने भी थे जो भोट देने नहीं जाते थे, उनका भोट पहले ही गिर जाता था, तो इस सब को देखते हुए लालू जादो जब आये तो पंदरह साल में बहुत मने एक मंच पर छो से दिया जाता, आज कल के जुग में सबसे ज़्यादे भोट बैकोर्ट कलास के ही लोग दे रहा हैं, जैसे अवैसी साब जी यहां पर पार्टी अपना ए आई एम का टिकट दिये हैं असलम मुखिया को, वो बोलते हैं कि हमारी मुस्लिमों की पार्टी है ए आई एम, तो आ आते हैं कहीं भी अपना कंडिडेट खाड़ा करके अपना और जो जो आर जेडी जहां से मैंने जितने वाली है उसी को हरवा देते हैं, तो इस बार इंसा अल्ला मुस्लिम समुदाय के लोग दो भाग में नहीं बटेंगे, और सारे मुसलमान लो सरो समुद्धी से यह जो म आर जेडी को समर्तन कर रहा है? अगर वो आतंकवाद को समर्थन करता है, तो वो बंद होना चाहिए, अपना परिचे बता दीजिए, हमारा नाम है मुहम्मद सगीर अंसारी और और यह बेरुजगार, है, जब तक मैंने जवानी था, तो मैं अरब में अपना क्राम करता था, अब तो वहां से आ गए रिठार करके बस अपने घर को बिहार में बेरुजगारी है, इसका कारण क्या है? बिहार में सबसे ज़्यादा बेरुजगारी है, बहुत सारे लिए रिठार है, जो गुजरात चले जाते हैं कमाने, दिली कोई कमाने चला जाता है, इसका कारण क्या है? कहां से सुरू हुआ था? कि बिहार के नौजवान लोग जाते हैं बाहर कमाने के लिए, यहां कोई भी रुजगार का साधन नहीं है, आप गोपाल गंज में किसको बिधायक चुनना चाहते हैं, जो आपके हित में काम करें? मोहन परसाद गुप्टा को चुनना चाहते हैं, तो AIM को क्योंने मुस्लिमों की पार्टी है AIM? हमको काम करने वाला आदमी चाहिए, जो काम करके दिखा है, यह जाती बाद हमारे खियाल से बाहर है… आने दीजीए, आने दीजियो उनको जाती बाद वो करने आ रहे हैं, तो नहीं होगा, हो नहीं सकता है इसा, तो इस पार आप लोग अर जेडी के साथ जाएंगे? आपके गाव में विक्या विकास हुआ है मभी 15 सालों में भाजबा की सरकार थी गोपालगंज में सुबाश सिंग जी थे तो उन्होंने क्या आपके गाव में अगर कुछ विकास कीये होते तो उनके नाम कईन बाएब वोड्र आपको मिल जाता ना वहां से घुमते वाब चले आया है को नजर आया कहीं बोड जिसमें लिखा हो सुभास सिंग के करकर मुलो द्वारा सिलनेयस कोई पढ़े आप तब जब नहीं पढ़े हैं तो फिर उनकी बात करना बेकार है हम कहा रहे हैं को पात साधुयादो जब थे मेल तो उनको जिस समय मेले थे आधुकों छोड़ दीजिये तो उनके जैसा कोई के मेले पैदाई नहीं हुआ है जो उन्होंने विकास किया है चाहे जिस गली में चले जाए है या जिस नुकर पर चले जाएं उनका बोड आज भी को नहीं करना को टिक marriage чद्ए किन के लिए BE id da धुम्र सकता कि नहीं है और नंबर नमबर 2 में है और हम डूर बाइट जा के लिपने अप लोगों को दिखाने वाकए इस वीडियो माध्याम से कि जानता क्सके साथ है और पार्टी एक आई एम खड़ी है उसमें असलम मुखिया खड़े हैं यह पाठी कहा मुस्लिम के पार्टी है अवे मैंदिकों के सांद जो ना है कर देंगे हम लोग एगार घृणी को नहीं consistency दिशाँ आये थे मेडल कालेज विधाश के लिए वाडा किया है विधाश कर नापर देंगे हम लोगोट कर दिया है आपकिती है Vocês किस का समर्तन कर रहे हैं और बुझुरक व्यक्ति सबसे पहले परिशे जानता है क्या नाम हो आपका मेरा नाम मोवी नक्तर हुआ आप इस बर किसका समर्थन कर रहे हैं आप एक नवजवान वेक्ति हैं आप किसका समर्थन कर रहे हैं महागडबंधन की महागडबंधन के साथ जाएंगे गोपालगंज में AIM की भी पाटी खड़ा है असलम मुखिया जी भी खड़ा है और वैसी बोलते हैं कि हमारे पाटी जो है मुस्लीमों की पाटी है तो आप उनको समर्थन क्यों नहीं कर रहे हैं मुस्लीम हो जाने से मुस्लीम के समर्थन करना यह तो जातिवाद नहीं होगा यह जातिवाद वाली बात नहीं है विकास देखना है और बहुत बड़ी बात इन्हों ने बोल दिया कि जातिवाद से हटके गोपालगंज की विकास देखना है यह मुद्दा होना चाहिए कि आपके जात के भोट हैं आपके जाती ही कहा है तो आप उनको भोट दीजिए बहुत बड़ी बात अपने कहा है एमेले एमपी इनके अंदर यह सारे चीजें आती हैं अगर वो लोग विकास नहीं करना चाहें तो विकास अपने आप नहीं हो पाए दोनों आदमी पिछले 17 बर्सों से उस तरह के लोग नहीं आए कि जो हम लोग एनसी एरिया में वार्ड नमर दू में पड़ते हैं असाइदुन लोग की नजरों में यह वार्ड नमर दू नहीं है हो सकता है जिसको भूल गया है भोट मैंगने के लिए सिर्पाएंगा बास ब बूल जाता है